आज 22 अक्टूबर 2024 को निफ्टी ने 24,472 के लेवल को टच करके क्लोजिंग दी है, यानी कि लगभग सवा परसेंट की गिरावट के साथ क्लोजिंग दी है। और बड़े-बड़े जो Investment advisor हैं, ब्रोकरेज फर्म हैं, जो मार्केट को लीड करते हैं या फिर वो अपनी तरफ से एक कमेंट्री देते हैं, उन्होंने बोला है कि यदि 24,500 के नीचे निफ्टी जाता है तो ये फर्दर बहुत ज़्यादा और भी मार्केट गिर सकता है। निफ्टी भी गिर सकता है, सेंसेक्स भी गिरेगा और पर्टिकुलर इंडिविजुअल Stocks भी आपको गिरावट में देखने को मिल सकते हैं। यानी कि इस समय वो माहौल चल रहा है कि ना तो एकदम एक साथ आप कोई स्टॉक खरीद सकते हो कि आपको यदि 1 लाख रुपए लगाने हैं, 10 लाख रुपए लगाने हैं तो शायद एक ही दिन में लगाना उचित नहीं है। लेकिन इस समय ऐसे ऐसे Stocks जिनको आप पिछले 6 महीने 1 साल से वॉच लिस्ट में ऐड किया हुआ था कि शायद ये कभी इस लेवल पर आए तब मैं इनमें बाइंग करूं, तो वो भी Stocks 10, 15, 20, 30% टूट गए हैं। तो ऐसे में आप कुछ मौके तलाश सकते हो कि शायद Diwali का फेस्टिवल भी आ रहा है और Diwali फेस्टिवल पर सभी ब्रोकरेज फर्म अपनी तरफ से कुछ Stocks की लिस्ट जो है शेयर करते हैं। इसी कड़ी में आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं 10 ऐसे Stocks जो कि HDFC सिक्योरिटीज की तरफ से आए हैं Diwali trading में, या फिर अभी नियर बाय Diwali, या फिर जो टारगेट प्राइस यानी कि बाइंग का टारगेट प्राइस प्लस अगली Diwali जो आएगी, Diwali इन 2025, तब तक का टारगेट कितना है और करंट प्राइस कितना है, market price on the basis of twenty second of October 24, वो डिटेल मैं आपके साथ शेयर करूंगा। कोई किसी प्रकार का रिकमेंडेशन सजेशन मेरी तरफ से नहीं है। आपको जो स्टॉक इनमें से सही लगता है इन 10 Stocks में से, हो सकता है मुझे इनमें से एक भी पसंद ना हो, या आप भी इनमें से एक भी स्टॉक को पसंद ना करते हो, या फिर ऑलरेडी इनमें से 2-4 स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में हो, या फिर सभी स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में हो। तो ये तो इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल डिपेंड करता है कि आपको ये Stocks पर्सनली कैसे लगते हैं। इसी के साथ साथ पिछले एक महीने से लगभग एफ आईज लगातार मार्केट से पैसा निकाल रहे हैं। पिछले 30 दिन की यदि बात करें तो एक लाख उनतीस हजार दो सौ अट्ठावन करोड़ एफ आईज विदेशी निवेशक भारतीय बाजार से पैसा निकाल चुके हैं। और आज 22 अक्टूबर की यदि बात करें तो 22 अक्टूबर के दिन भी जब मार्केट इतना गिरा है तो उनतालीस सौ अठहत्तर करोड़ एफ आईज ने पैसा निकाला है। इसी के साथ अट्ठावन सौ उनहत्तर करोड़ डी आईज ने पैसा डाला है। तो ये तो हो गई ओवरऑल मार्केट की बात। अब देख लेते हैं वो 10 स्टॉक वन बाई वन देखेंगे और इसमें कितना टारगेट इन्होंने दिया है अगली Diwali तक, क्या बाइंग प्राइस का लेवल दिया है और कितना करंट मार्केट प्राइस अभी चल रहा है, क्या अभी आप खरीद सकते हो, तो ये आप अपने अकॉर्डिंगली डिसीजन ले सकते हो। नंबर 1 पर रिलायंस इंडस्ट्रीज का नाम दिया है, बत्तीस सौ तैंतालीस रुपए का इसका टारगेट प्राइस दिया है अगली Diwali तक, यानी कि एक साल का टारगेट। और मैं आपको एक DISCLAIMER पहले ही दे दूं, चाहे इन्होंने दिया हो या ना दिया हो, बत्तीस रिलायंस का टारगेट दिया है या फिर एक्स वाई जेड कोई भी शेयर इस लिस्ट में से हो, उसका जो भी टारगेट प्राइस इन्होंने दिया है, एज सच कोई इनको इतना पता नहीं है कि ऐसा ही होगा। हो सकता है बिल्कुल इसके अगेंस्ट हो। जो 3200 प्लस का टारगेट रिलायंस का दिया है, हो सकता है ये अगले छह महीने में अचीव कर ले, दो महीने में अचीव कर ले, और हो सकता है फिर उसके पहले अचीव भी कर ले और Diwali आने तक दोबारा से प्राइस गिर जाए। लेकिन ऐसी कंपनीज में यदि अर्निंग्स अच्छी रही, कंपनी का बिजनेस अच्छा रहा, तो हम बिल्कुल नो डाउट ये 3243 प्लस का टारगेट मानकर यहाँ पर खरीदारी कर सकते हैं। और जब हम इस टारगेट प्राइस को बीट करने की कोशिश करते हैं तो हमेशा शेयर मार्केट में ऐसा होता है, कभी वो दो चार महीने पहले या कुछ दिन पहले कुछ दिन बाद भी वो आपको प्राइस टारगेट जो अचीव होते हुए देखने को मिल सकता है। तो रिलायंस की यदि बात करें 3243 का टारगेट, बाइंग प्राइस इन्होंने सजेस्ट किया है चौबीस सौ सैंतालीस से सत्ताईस सौ सोलह रुपए के बीच में आप खरीद सकते हो। और अभी छब्बीस सौ चौरासी रुपए पर इसने क्लोजिंग दी है 22 तारीख को, यानी कि इनकी बाइंग प्राइस की रेंज में भी बीच में ये फॉल कर रहा है। इसका मतलब ये है कि इनको लग रहा है कि शायद साढ़े चौबीस सौ, चौबीस सौ तक ये शेयर रिलायंस इंडस्ट्रीज का अगले कुछ दिनों में आते हुए देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट है एसबीआई टारगेट दिया है नौ सौ साठ रुपए का, बाइंग प्राइस सात सौ तैंतीस से आठ सौ तेरह और अभी इसका प्राइस है सात सौ नब्बे रुपए, आठ सौ तेरह से कम है। तो ये भी अभी इनके रेंज के हिसाब से तो यहां पर बाइंग रेंज में ट्रेड कर रहा है। नेक्स्ट स्टॉक है तीसरे नंबर पर बैंक ऑफ इंडिया, यहां पर एक सौ बत्तीस रुपए का टारगेट प्राइस है एक साल का, यानी कि नेक्स्ट Diwali तक, और छियानवे से एक सौ छह रुपए के प्राइस पर दिया था, तो ये खरीदारी के लिए बोल रहे हैं। अभी करंट प्राइस निन्यानवे रुपए साठ रुपए से लगभग सौ रुपए के आसपास है, तो ये भी प्राइस पर उसी रेंज में बाउंड कर रहा है, यानी सौ रुपए का शेयर है। यदि अभी सौ रुपए पर खरीदते हो तो इनको लगता है कि अगली Diwali तक बत्तीस रुपए का, एक सौ बत्तीस का हो जाएगा। कितना रिटर्न आया? सीधा सीधा लगभग बत्तीस परसेंट का रिटर्न आ गया। It is a huge return बत्तीस परसेंट। यदि एक साल में बीस परसेंट रिटर्न भी मिल जाता है, पच्चीस परसेंट मिल जाता है, हायर साइड पर रहे, बहुत अच्छा रिटर्न है। यदि आपने एक लाख लगाए तो एक लाख तीस हजार बन गए, एक पच्चीस बन गए। उसी प्रकार से जितना अमाउंट लगाओगे उसी प्रकार से आपको रिटर्न मिलते हुए दिखेंगे। नेक्स्ट चौथे नंबर का स्टॉक है JK LAXMI CEMENT, नौ सौ छत्तीस रुपए का इसका टारगेट है और बाइंग प्राइस इन्होंने सजेस्ट किया सात सौ अड़तीस से आठ सौ उन्नीस रुपए और अभी सात सौ तिरासी रुपए पर आपको मार्केट में मिल रहा है। तो ये चौथा स्टॉक है जो भी इनके बाइंग प्राइस के रेंज में अपर और हायर जो है उसके बीच में ट्रेड कर रहा है। पांचवें नंबर का स्टॉक है ज्योति लैब्स। ज्योति लैब्स का टारगेट इन्होंने एक साल का यानी कि अगले Diwali तक छह सौ रुपए का दिया है। चार सौ अस्सी से पांच सौ तैंतीस के बीच में खरीदने को बोल रहे हैं और इसका अभी करंट प्राइस चल रहा है पांच सौ तीन रुपए लगभग, यानी पांच सौ रुपए का शेयर अगले साल तक लगभग Diwali तक छह सौ रुपए का इनको लग रहा है कि हो जाएगा। नेक्स्ट स्टॉक है एल एन टी फाइनेंस, दो सौ उन्नीस का टारगेट है, एक सौ तिरपन से एक सौ सत्तर रुपए में बाइंग प्राइस का रिकमेंडेशन दिया है इन्होंने और जी अभी इसका प्राइस एक सौ सैंतालीस रुपए चल रहा है, यानी कि एक सौ तिरपन से एक सौ सत्तर रुपए बाइंग प्राइस बोला है। तो ये तो जो स्टार्टिंग प्राइस है एक सौ तिरपन, उस प्राइस पर बोल रहे हैं कम से कम इतना आ जाए तो खरीद लीजिएगा, इतना आने की उम्मीद है। तो उससे भी नीचे आ चुका है, एक सौ सैंतालीस रुपए पर ट्रेड कर रहा है। दो सौ उन्नीस रुपए टारगेट, तो इसमें तो बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट यहां पर भी एक साल में बनते हुए देखने को लग रहा है कि एल एन टी फाइनेंस में कुछ कमाल हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है नालको, दो सौ सत्तर रुपए का टारगेट है, एक सौ अट्ठानवे से दो सौ बीस में बाइंग रिकमेंडेशन HDFC securities की तरफ से है और अभी इसका दो सौ इक्कीस रुपए का प्राइस चल रहा है, तो ये भी रेंज बाउंड उसी रेंज में ट्रेड कर रहा है। आठवें नंबर का शेयर है नवीन फ्लोराइन, उनतालीस सौ अड़तालीस रुपए का, साढ़े उनतालीस सौ रुपए का लगभग टारगेट है नेक्स्ट Diwali तक, और तीन हजार उनसठ से तैंतीस सौ छियानवे रुपए, लगभग चौंतीस सौ रुपए, यानी कि तीन हजार उनसठ से चौंतीस सौ रुपए के बीच का बाइंग प्राइस बोल रहे हैं और बत्तीस सौ चौबीस रुपए अभी इसका जो है शेयर प्राइस चल रहा है, तो ये भी इनके हिसाब से तो खरीदारी के लेवल पर अभी चल रहा है। नेक्स्ट स्टॉक है एनसीसी, तीन सौ तिरसठ का टारगेट अगली Diwali तक का है और जी बाइंग प्राइस इन्होंने सजेस्ट किया दो सौ तिहत्तर से तीन सौ तीन रुपए और अभी शेयर का प्राइस चल रहा है दो सौ तिरानवे, तो ये भी इनके अपर और लोअर जो बैंड है बाइंग रिकमेंडेशन इनकी तरफ से है उसी के बीच में शेयर ट्रेड कर रहा है। लास्ट है पीएनबी हाउसिंग, ग्यारह सौ साठ रुपए का टारगेट है, आठ सौ तिरानवे से नौ सौ इक्यानवे पर आप खरीदारी कर सकते हो और आठ सौ उनासी रुपए अभी चल रहा है, यानी कि इनका जो लोअर रेंज है आठ सौ तिरानवे बाइंग प्राइस जो सजेस्ट किया है, आठ सौ तिरानवे से भी नीचे आठ सौ उनासी रुपए पर ये पीएनबी हाउसिंग का प्राइस शेयर जो है अभी वो मार्केट में ट्रेड कर रहा है। अब ये जो दस स्टॉक मैंने आपको बताए हैं इनमें से हो सकता है आपके काम का एक आध स्टॉक हो और किसी के काम का एक भी स्टॉक ना हो, ठीक है। तो रिलायंस इंडस्ट्रीज जैसे मेरे पोर्टफोलियो में भी है, बोनस अनाउंसमेंट इसने रिसेंटली किया है जो कि मिल जाएगा बहुत जल्दी, लेकिन बोनस के चलते कोई भी स्टॉक खरीदा नहीं जाता है। ये एक साल का टारगेट मेरी तरफ से कोई भी टारगेट ना मुझे पता है ना मैं कभी देता हूं कि छह महीने, एक साल, डेढ़ साल में शेयर यहां पर पहुंच जाएगा। केवल लॉन्ग टर्म का सोचकर ही मैं निवेश करता हूं, क्योंकि चार्ट पैटर्न और ये सब चीजें इतना प्रिडिक्शन, इतने सटीक प्रिडिक्शन करना मेरे बस की बात तो है नहीं। अब जिन लोगों को पता है ये प्रोफेशनल लोग हैं, ये काम ही ये करते हैं और ये कुछ बोलेंगे तो इनको कोई ब्लेम करने नहीं जा रहा। लेकिन मैं यदि कोई स्टॉक बोल दूं, भले ही वो मैं अपने, मुझे पता है कि I am fully confident कि ये एक्स वाई जेड कंपनी का स्टॉक है, इतना इसका 52 वीक हाई था, इतना लो है, इतने रिजल्ट चल रहे हैं, ऐसे फंडामेंटल्स हैं, ऐसी शेयर होल्डिंग पैटर्न है और ये एक साल में, दो साल में, तीन साल में इतना हो सकता है, तो मैं चुपचाप उसको खरीद कर अपने पोर्टफोलियो में बैठ जाऊंगा। क्योंकि मैं कल को यदि वो गिरता भी है छह महीने बाद, दो महीने बाद, एक साल बाद, तो मैं किसी को ब्लेम नहीं कर सकता ना उसके लिए। उसके लिए I am fully responsible कि मैंने अपनी इच्छा से उस स्टॉक को खरीदा है। तो आप भी इसी प्रकार से कीजिए, इस बात को एनालाइज कीजिए क्या इन दस शेयर में से आपके कोई काम का है या नहीं है। यदि काम का है तो फर्दर उसको वॉच कीजिए कि हाँ हो सकता है मौका मिले, इनके जो इन्होंने बाइंग प्राइस के लेवल दिए हैं उससे भी नीचे आपको शेयर मिल जाए, तब भी उसमें थोड़ा थोड़ा करके खरीदारी कीजिए। और एक बात और, अभी 22 तारीख पर हम हैं, 22 तारीख से नेक्स्ट वीक यानी कि 30-31 को Diwali है लास्ट में अक्टूबर में, उस समय मुहूर्त ट्रेडिंग भी आएगा, तो उस समय मुझे लगता है शेयर मार्केट थोड़ा बहुत तो बाउंस करेगा, करेगा जरूर करेगा।
और यदि नहीं करता है तो ठीक है, Diwali सेल चल रही है, हम Diwali में बाकी चीज़ें खरीदते हैं, वो चीज़ें थोड़ी डिले कर देंगे। यदि हमारी इमीडिएट रिक्वायरमेंट की नहीं है तो हम अच्छे अच्छे Stocks खरीदेंगे और वही जो स्टॉक रिटर्न देंगे उनसे बाकी की नेसेसरी चीज़ें खरीदेंगे। अब ये बोलने का मतलब बिल्कुल ये भी नहीं है कि आपकी जो ज़रूरत की चीज़ें उनको मत खरीदिए, उनको होल्ड कर दीजिए, नहीं। जो ऐसी चीज़ें हैं जो आपकी वांट्स हैं, डिज़ायर्स हैं, नीड्स को कभी डिले नहीं किया जाता है। नीड्स क्या है? जो डेली का हमारा कंजप्शन है, जो खाने पीने की चीज़ें हैं, बच्चों की पढ़ाई है, किसी की मेडिसिन चल रही है, तो ये नीड्स जो हैं ये जरूरी अपन को करनी पड़ेंगी, खर्चा इन पर करना ही पड़ेगा। लेकिन वांट्स, हमारी जो इच्छाएं, जो डिजायर्स हैं, उनको हम थोड़ा बहुत डिले कर सकते हैं। तो हमारी इच्छा तो, मेरी इच्छा तो ऐसी है कि अच्छे अच्छे Stocks हों। मैंने आज भी कुछ स्टॉक ऐड किए हैं थोड़े थोड़े करके। मान लीजिए कोई स्टॉक मुझे खरीदना है भले पचास हज़ार रुपये का, तो मैं पहले दिन पाँच हज़ार लगाऊंगा, फिर और गिरेगा तो और अपने हिसाब से लगाऊंगा, तो ऐसे करके खरीदिएगा। कभी भी सारा पैसा शेयर मार्केट में एक साथ इकट्ठा नहीं लगाया जाता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आपको भी कुछ समझ में आया होगा डेटा। आपके भी कुछ इस तरह के शेयर्स यदि टारगेट वॉच लिस्ट में हैं या इनमें से कुछ हैं तो आप उन पर नजर रखिए और मौका मिलते ही खरीदते रहिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं कल फिर एक वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।